नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel digital India tech में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपका मोबाइल चोरी हो जाता है या किसी भी प्रकार से खो जाता है तो आप उसको मिनटों में block कर सकते हैं और मोबाइल मिल जाने के बाद आप उसे खुद से अनब्लॉक भी कर सकते हैं। ये जानकारी सभी लोगों को होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये घटना आपके भी साथ हो सकती है, तो आप इसे तुरंत block कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं कंप्लीट प्रोसेस बतलाने वाला हूँ, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको गूगल को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है CEIR। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आएगा। तो यहाँ पे पहले वाले ऑप्शन CEIR वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे दूरसंचार विभाग टेली कम्युनिकेशन का जो वेबसाइट है वो आपके सामने ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद आप यहाँ पे नीचे जाएंगे। नीचे जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन नज़र आएंगे। पहला यहाँ पे block stolen and lost mobile, यानी आपका मोबाइल अगर block हो गया है या चोरी हो गया या गायब हो गया, उसको आप किस तरीके से यहाँ पे इसके लिए है और यहाँ पे अनब्लॉक के लिए है। दोस्तों उससे पहले मैं छोटी सी एक जानकारी आपको यहाँ नीचे दे दूँ कि यहाँ पे अगर आप नया मोबाइल ख़रीद रहे हैं तो आप उसकी EMI number डाल के यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन आपको नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे दिया हुआ है कि आप कोई भी नया मोबाइल लेने से पहले आप इसको ज़रूर जांच कर लें। यहाँ पे एसएमएस के ज़रिए आप पता कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे KYM space पंद्रह डिजिट की जो EMI number होगी उसको डालेंगे और वन डबल फोर डबल टू पे इसको सेंड कर देंगे, तो वहाँ पे उसको आप जानकारी मिल जाएगी कि मोबाइल फ्रेश है या पहले से चला हुआ है। दूसरा, यहाँ पे आप गूगल यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर में जाके एक ऐप्स डाउनलोड कर सकते हैं, KYM app, उससे भी आप इसकी EMI number डाल के पता कर सकते हैं। तीसरा, यहाँ पे वेब पोर्टल, इससे भी आप पता कर सकते हैं। आपको EMI number अगर किसी मोबाइल के निकालनी हो तो यहाँ पे एक दिख रहा है, एक कोड आपको नज़र आ रहा है, स्टार हैश जीरो सिक्स हैश। उसके बाद आप डायल कर देंगे, आपकी स्क्रीन पे मोबाइल की EMI number automatic show होने लगेगी। अब बात करते हैं यहाँ पे आप अगर मोबाइल गायब हो जाता है तो उसको आप किस तरीके से block कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए पहला वाला ऑप्शन जो दिख रहा है रेड कलर में, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आएगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ गुम चोरी हुए मोबाइल को block करने के लिए अनुरोध। तो इस प्रकार का इंटरफेस खुलने के बाद सबसे पहले यहाँ पे आपसे मोबाइल नंबर मांग रहा, वो मोबाइल नंबर जो उसमें लगा हुआ था। अगर दो सिम लगी हुई तो इस पर दूसरा भी मोबाइल नंबर इसमें यहाँ पे डायल करेंगे। उसके बाद EMI number, first EMI number यहाँ पे डायल करेंगे और यहाँ पे सेकंड EMI। उसके बाद जो है यहाँ पे देखिए डिवाइस ब्रांड, यानी कौन सा मोबाइल आपका था, कौन सी डिवाइस थी, यहाँ पे ब्रांड आप उसकी डाल देंगे, जो भी आपकी डिवाइस थी उसका ब्रांड डाल देंगे। उसके बाद नीचे यहाँ पे डिवाइस का मॉडल डाल देंगे। डिवाइस मॉडल डालने के बाद यहाँ पे अपलोड मोबाइल परचेज इनवॉइस, अगर आपके पास जो मोबाइल खरीदते समय रिसिप्ट मिलती है, एक रसीद मिलती है अगर है तो इसको आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, अगर नहीं है तो उसको छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे यहाँ लॉस्ट इन्फॉर्मेशन में, गायब हुई इन्फॉर्मेशन को देने के लिए यहाँ पे लॉस्ट प्लेस, यहाँ पे आपको उस जगह का नाम डालना है जहाँ से मोबाइल आपका गायब हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आपको डेट डालना है किस डेट में आपका गायब हुआ है। उसके बाद यहाँ पे लिखना है सेलेक्ट स्टेट, किस स्टेट में गायब हुआ है उसका भी आप लिखेंगे। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिख रहा है सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट, किस ज़िले में आपका मोबाइल गायब हुआ है उसकी इन्फॉर्मेशन आपको देना है। उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट पुलिस स्टेशन, यहाँ पे पुलिस स्टेशन जो आपका उसको सेलेक्ट कर देंगे। और दोस्तों उसके पहले आपको एक कंप्लेन नंबर कंप्लेन करना होगा पुलिस के पास, क्योंकि अगर पुलिस के पास आप कंप्लेन नहीं करते हैं, इन केस अगर उससे कुछ गलत हो जाता है तो उसके जिम्मेदार आप होंगे। तो इसलिए आपको पुलिस स्टेशन में जाके एक कंप्लेन लिखवानी है। तो यहाँ पे आप कंप्लेन नंबर दर्ज कर देंगे और उसके बाद जो भी कंप्लेन की रिसिप्ट आपको मिलेगी उसको यहाँ पे अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद और नीचे जाएंगे, नीचे जाने के बाद अब यहाँ पे लिख रहा है मोबाइल ऑनर पर्सनल इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ पे आपको जो भी अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन होगी उसको यहाँ पे शेयर करना है। तो यहाँ पे ओनर नेम, जिनका भी मोबाइल गायब हुआ है या जिनके नाम से मोबाइल था उनका नाम लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे उनका कंप्लीट एड्रेस डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे अपलोड आइडेंटिटी, आइडेंटिटी यहाँ पे आधार कार्ड, पैन कार्ड, कोई भी एक प्रूफ आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे वही प्रूफ आपको यहाँ पे अटैच कर देना है। अटैच करने के बाद यहाँ आइडेंटिटी नंबर, अगर मान लीजिए यहाँ पे आपने आधार सेलेक्ट किया हुआ है तो यहाँ पे आपको आधार का नंबर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कोई पर्सनल आईडी दे देना है। इतना करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे कैप्चा कोड दिख रहा है, यहाँ बगल में आपको कैप्चा कोड फिलअप कर देना है। फिलअप करने के बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगी, उसी ओटीपी को यहाँ पे फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद यहाँ नीचे जैसे आप ओटीपी वाले ऑप्शन करेंगे तो यहाँ नीचे एक फिलअप करने के लिए ओटीपी का ऑप्शन आएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। एक एप्लीकेशन नंबर जनरेट होगा, कंप्लेंट नंबर, वो कंप्लेंट नंबर आपको कहीं पे लिख के रख लेना है। उसके बाद आप उसका स्टेटस किस तरीके से चेक कर सकते हैं कि कंप्लेन हमारी दर्ज हुई है कि नहीं हुई है, उसके, उसको चेक करने के लिए आपको बैक उसी पेज पे आ जाना है। इस पेज पे आने के बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिख रहा है चेक रिक्वेस्ट स्टेटस, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे रिक्वेस्ट आईडी डालेंगे और यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो वहाँ पे आपका स्टेटस पता चल जाएगा कि आपकी कंप्लेंट दर्ज हुई है कि नहीं हुई है। उसके बाद बात करें यहाँ पे कि आप अगर इनकेस आपका मोबाइल मिल जाता है तो आप उसको किस तरीके से अनब्लॉक कर सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है अनब्लॉक फाउंड मोबाइल, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको रिक्वेस्ट आईडी डालना, वही रिक्वेस्ट आईडी जो आपको सबमिट करने के बाद एक रिक्वेस्ट आईडी मिलती है उसको यहाँ पे सबमिट करना है। उसके बाद वही मोबाइल नंबर जो आपने पर्सनल इन्फॉर्मेशन में नंबर दिया वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको रीज़न दिखा देना, सेलेक्ट यहाँ पे रीज़न, तो recovery by police, found by self और यहाँ पे ब्लॉक बाय मिस्टेक, इसमें से तीनों में से कोई ऑप्शन एक चूज़ कर लेना है। रिकवरी बाय मोबाइल, अगर मोबाइल पुलिस के थ्रू मिलता है तो यहाँ पे आप करेंगे। Found by my by self, अगर आप खुद से इस मोबाइल को पाते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। और ब्लॉक बाय मिस्टेक, अगर आपने गलती से इसको ब्लॉक ब्लॉक कर दिया है तो इसको यहाँ पे ब्लॉक बाय मिस्टेक वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ नीचे जाएंगे, कैप्चा कोड भरेंगे, उसके बाद मोबाइल नंबर डालेंगे। मोबाइल नंबर डालने के बाद गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक बॉक्स खुल के आएगा, ओटीपी वहाँ पे फिलअप करेंगे। फिलअप करने के बाद यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा टाइम वेट करने के बाद आपका मोबाइल ऑटोमेटिक अनब्लॉक हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल को ब्लॉक भी कर सकते हैं, उसको ब्लॉक भी कर सकते हैं और उसका स्टेटस चेक कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।